हाई गाई जोतिर मुए फ्रम जेयार एडिटिंग जोन गाईस आज मैं आप लोगो को कुछ इस्तरीक के इडिटिंग सिखाऊंगा लाइटो मैं आपके मदद से बहुत इजी वीडियो है गाईस दो तिन मिनुट का वीडियो है फुली देखो गाईस तभी आप लोग कुछ इस्तरीक के इडिटिंग कर सकते हैं तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं यह गाई सबसे ले तो लाइटूम के अंदर फॉटो को एड़ करने के बाद आप लोग के सामने कुछ इस्तरीक के का इंटरफेस आ जाएगा गाईस यहां पर अब लोगों को लाइट वाल मैनास की तरह ब्लेक को भी मैनास की तरह ठीक है तो गाईस फॉटो के अंदर कुछ थोड़ा सा डिटेल्स आ जाएगा और फॉटो थोड़ा एक्जिस हो जाएगा लाइट का ठीक है तो उसके बाद गई सब लोगों को यहां पार टैप करना है यानि कलर वलाइकन के अंदर तो इसके अंदर टैप करने के बाद आप लोगों को यहां पार मिक्स बले तुल के अंदर जाना है और यहां से आप लोगों को कलर एक्जिस्मेंन करना है ठीक है तो मैं सबसे पहले तो गिरिन कलर को सिलेट करूंगा उसके बाद मैं सेचुरेशन को फुली हाई और हीव को मैंनस की तरफ कर दूंगा सो बैग्राउंड जो है योलो हो जाएगा गाइस उसके बाद यहां पार जो फेस का कलर है यानि और इसको सिलेट करना है सिलेट करने के बाद ले मुलेशन को फुली हाई कर देना है फुली नहीं जितना आपका फेस है अच्छा लगेगा उतना ह हाई करिए और जो सेचुरेशन है उसको थोरह सा माइनस की तरफ आप लोग देख सकते जो फॉट है यहां पर थोरह सा रिटाचिंग हो चुका है एंड़ गाइस अब लोगों को यहां पर जो ब्लू कला रहे सको सिलेट कर लेना है सिलेट करने के बाद सेचुरेशन को माइ करने के लिए आप लोगों पर देख सकते जो फेस है यहां पर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लाग रहा है कि कोई श्मूथ नहीं हो आभी तक शुक्त करने के लिए आप लोगों को उपड़ थोरह सा स्वाइब करने के बाद अब लोगों को इस वाले अप्शन के अंदर ट कर देना है दून ओप्शन को और करने से आपका जो फोटो है यहां पर एक्जिस्मेंट हो जाएगा यानि लाइट जो क्लार है ना थोरसा एक्जिस्मेंट हो जाएगा ऑटोमेटिक लिए ठीक है उसके बाद वाइड विलेंस को आप लोगों को देख ले रहा है लास्ट मे जो फोटो है यहां पर बिल्कुली एडिटिंग हो चुका है और कितने अच्छे तरगे से मैंने रिटाचिंग कर दिया उसके बाद अगर आप लोग और भी कलार चाहते हो यानि जो पीछे का कलार है थोरा सा ज्यादा चाहते हो तो इसको अन कर दीजिए आप ठीक है तो ज झाल झाल